हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और दोस्तों आप लोगों को पता है आप अपने स्मार्टफोन से बहुत बेहतरीन और प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको चाहिए एक प्रोफेशनल फोटोग्राफी ऐप। तो बेसिकली आज मैं आप लोगों को पांच बेहतरीन एप्लीकेशंस बताने वाला हूं जिससे आप कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन से प्रोफेशनल फोटोग्राफी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहली ऐप है वो है Camu, C A M U. तो बेसिकली ये जो ऐप है काफ़ी इंटरेस्टिंग ऐप है। इसमें आप देख सकते हैं फ़िल्टर्स, वो भी लाइव व्यू में। तो आप एक दूसरे से जो फ़िल्टर्स हैं उन्हें कंपेयर कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कौन सा फ़िल्टर आपकी फ़ोटो के लिए रहेगा ज़्यादा बेहतरीन। तो ये किसी और ऐप में आपको देखने को नहीं मिलता है, आपको बस नीचे छोटे-छोटे फ़िल्टर्स के नाम मिल जाते हैं, बट यहाँ आप लाइव व्यू में फ़िल्टर्स देख सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जो फ़िल्टर बदलने का जो फील आता है, सेटिस्फाइंग फील, वो काफ़ी अच्छा है। तो इसके साथ साथ आपको यहाँ पे मिल जाती हैं कुछ बेसिक सी सेटिंग्स। यहाँ आप फ़ोटोज़ काफ़ी मोड्स में खींच सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे स्क्वायर मोड, जो कि स्पेशली इंस्टाग्राम यूज़र्स के लिए है, अगर आप इंस्टाग्राम पे फ़ोटोज़ अपलोड करते हैं तो आपके लिए बेस्ट रहेगा, आपको बाद में कोई क्रॉप एप्लीकेशन यूज़ नहीं करनी पड़ेगी। इसके लिए आप इंस्टाग्राम पे छोटी मोटी एडिटिंग भी कर सकते हैं ऐप में, या फिर टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको ब्लर मोड भी मिल जाता है। नेक्स्ट है Footej Camera. तो Footej camera manual camera lovers के लिए बेस्ट एप्लीकेशन है, बिल्कुल फ्री है और यहाँ आप अपने कैमरा एप्लीकेशन का एक एक एस्पेक्ट कंट्रोल कर सकते हैं मैनुअली। यहाँ पे आप फोकस कंट्रोल कर सकते हैं, वाइट बैलेंस कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सपोजर कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो फ़ोटोज़ हैं, अगर आप एक ग्रुप में जाते हैं या फिर ट्रैवलिंग करते हैं तो जो सेल्फीज़ हैं वो भी क्लिक कर सकते हैं टाइम के अकॉर्डिंग। यहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा ग्रिड लाइंस मिल जाती हैं जिससे आप अपना जो शॉट है वो परफेक्टली अलाइन कर पाएँ। ग्रिड लाइन के साथ साथ यहाँ पे आपको फोकस पीकिंग भी मिल जाता है। इसका मतलब जो आपका ऑब्जेक्ट है वो काफ़ी अच्छे से फोकस में रहेगा। तो इस तरीके के बेहतरीन ऑप्शंस आपको इस कैमरा में मिल जाते हैं और ये बिल्कुल फ्री कैमरा है। अगर आप इसकी सेटिंग्स में देखें तो सेटिंग्स आपको बिल्कुल बेसिक से मिल जाती हैं जो हर कैमरा एप्लीकेशन में होती हैं और होनी ही चाहिए। तो ये है Footej Camera. मैनुअल कंट्रोल्स यहाँ पे आपको सारे मिल जाते हैं और सबसे अच्छी बात है यहाँ पे जितने भी मैनुअल कंट्रोल्स हैं वो बिल्कुल फ्री हैं। अगर आप कंपेयर करें बाकी ऐप्स के अकॉर्डिंग तो यहाँ पे सब कुछ फ्री मिल जाता है आप लोगों को। तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो इसे भी चेकआउट कर सकते हैं। Footej Camera मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आई और ये आपके फ़ोन की स्टॉक कैमरा ऐप को मैं गारंटी ले सकता हूँ रिप्लेस करने के लायक है ये एप्लीकेशन। तो इस एप्लीकेशन को ज़रूर से चेक करें। तो इसी के साथ अब बढ़ते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ, Lumio Cam की तरफ। और ये बहुत यूनिक एप्लीकेशन है। जैसे आप देख सकते हैं पूरा इंटरफेस एक डिजिटल कैमरा या फिर पुराने ज़माने के कैमरा जैसा आ गया है। और इसी तरीके का आपको यहाँ पे जो व्यू फाइंडर है और जो आपका पूरा स्क्रीन है मोबाइल पे कुछ इसी तरीके को देखने को मिलेगा। यहाँ अगर हम सेटिंग्स की बात करें तो सेटिंग्स में भी यहाँ पे कोई कमी नहीं छोड़ी गई है। आप रॉ फोटोज़ भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, और नॉर्मल फ़ोटोज़ भी क्लिक कर सकते हैं। जो फ्रेम रेट है, जो भी आपका डिवाइस सपोर्ट करता है, जो रेजोल्यूशन है, अगर आपका डिवाइस कैमरा 4K के केपेबल है तो आप 4K photos भी यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, वीडियोस भी क्लिक कर सकते हैं। तो ये कैमरा मुझे काफ़ी पसंद आया। यहाँ पे मैनुअल कंट्रोल्स भी आपको सारे मिल जाते हैं। जिस तरीके के मैनुअल कंट्रोल्स आपको Footej Camera में मिलते हैं, उसी तरीके के मैनुअल कंट्रोल्स आपको यहाँ भी मिल जाते हैं। और यहाँ जो इंटरफेस है वो बहुत यूनिक है। अगर आप इसे पब्लिकली यूज़ करते हैं कैमरा को अपने फ्रेंड्स के साथ, तो आपके फ्रेंड गारंटीड पूछेंगे कि आप कौन सा कैमरा यूज़ कर रहे हैं या फिर कौन सी कैमरा एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं। या फोकस, जो फोकस यहाँ पे मेन पार्ट मुझे इसका लगा है, क्योंकि फोकस आप बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के साथ। ये एप्लीकेशन फोकस को बहुत अच्छे से कंट्रोल करती है, चाहे आप वीडियो के थ्रू फोकस कंट्रोल करें या नॉर्मल फोटो क्लिक करने के टाइम। नेक्स्ट कैमरा है Hypocam. तो Hypocam सिर्फ उन लोगों के लिए जो ब्लैक एंड वाइट फ़ोटोज़ खींचना पसंद करते हैं या फिर जो black and white filter use करते हैं अपनी फ़ोटोज़ में और उसे अपलोड करते हैं इंस्टाग्राम वगैरह में। तो Hypocam बेसिकली एक ब्लैक एंड वाइट कैमरा है। यहाँ पे आपको सिर्फ ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी मिलती है। यहाँ पे आपको कलर फ़ोटोज़ के लिए कोई जगह नहीं है इस एप्लीकेशन में। यहाँ आपको कुछ प्री बिल्ट, पहले से ही प्री डिज़ाइन प्रीसेट्स मिल जाते हैं जो सिर्फ ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी पे बेस्ड हैं। तो यहाँ आप अच्छे अच्छे ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी कर सकते हैं। नेक्स्ट है Camera51. तो ये मुझे बहुत अलग कैमरा लगा, क्योंकि अगर आप इसका शटर बटन देखें नीचे की तरफ जिससे आप फोटो क्लिक करते हैं, उसमें आपको व्यू फाइंडर मिलेगा। मतलब आप शटर बटन में देख सकते हैं और अच्छे से फोकस, ये इस शटर बटन में व्यू फाइंडर क्यों दिया है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बेसिकली कई बार आपके ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, जब भी आप क्लिक करते हैं फोटोज़ तो आउट ऑफ फोकस चले जाते हैं। तो अगर आप शटर बटन को स्वाइप करेंगे अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर तो आपका जो फोटो है, जो ऑब्जेक्ट है, वो कभी भी आउट ऑफ फोकस नहीं जाएगा और शेकी नहीं होगा बिल्कुल भी। तो इसका जो यूज़ है वो काफ़ी यूनिक है और काफ़ी अच्छा मुझे लगा। तो आपके फ्रेंड्स डेफिनेटली आपसे पूछेंगे कि आप कैसे व्यू फाइंडर अपने शटर बटन में देख पा रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन मुझे लगी। पाँच की पाँचों एप्लीकेशन मुझे काफ़ी बेहतरीन लगी। तो आशा रखता हूँ आप सभी को ये पांचों एप्लीकेशन पसंद आई होगी। अगर आप इनमें से कोई भी एक यूज़ करेंगे तो आप Professional Photography कर पाएंगे। तो बस इस वीडियो को दीजिए एक बड़ा सा लाइक। मेरा नाम है प्रिंस, मैं आप सभी को मिलता हूँ एक और नई और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।